जैंद बने मातरम भारत माता की जै मेरे प्यारे देशवाशियो आज का ये दिन हम सभी के लिए नजाने कितने जख्म दे गया, कितने घाओ दे गया मेरे प्यारे देश वाशियो आज जम्मु कश्मीर के पुलबावा में हुए आतां कि हमले में हमने अपने देश के चालिस सुपूतों को खोया हम जखम हर दिन हर रोज खाते आ रहे हैं बड़े दुख की बात है कि मेरे देश के जवान मेरे शहद के बीर अपनी इस मत्र भूमी के लिए अपना सर्बोच बलिदान कर गए हमारी आजादी के लिए हमारे सुक्चैन के लिए किसी माँ ने अपना बेटा हो दिया किसी पत्री ने अपना सुहाख हो दिया किसी बहन ने अपना भाई इस देश पर इस मात्र भूमी पर कुर्बान कर दिया और आज जो लोग हमारे बीच में नहीं है उन्होंने अपनी शहादत इस मात्र भूमी के लिए दी मेरे प्यारे देश वाश्यों आप सभी का प्यार आप सभी का आदर आप सभी का शन्य भारतिय सेना के प्रति बना है ये पुरे देश के सेनिकों के लिए गर्ब की बात है लेकिन जब ऐसे मारमिक पल हमारे जीबन में, हमारी जिन्दगी में आए दिन ऐसी घटनाएं जम्मो कश्मीर में होती है ओ घटनाएं जो हमें अंदर तक जखजोर देती है आज जम्मो कश्मीर के पुलवाओं में जो आतंकी हमला हुआ हमारे देश के सेनिकों के मेरे CRPF के भाईयों के शबों के चिथड़े उड़ा दिये गए बड़े दुख की बात है, बड़ा सोचनी और चिंतनी अभिशय है मेरे प्यारे देशवाशियों, एक देश का सेनिक सदेव अपनी मात्र भूमी के लिए अपना तरबोच बलिदान देने के लिए तयार रहता है लेकिन अगर हमारे देश के राजनेता उस देश के सेनिकी सहादत पर राजनिती करते हैं मैं उन्हें कहना चाहूंगा आपको बोलने का दिकार है, आप बोलिए आप देश के राजनेता है, आप राजनिती कीजिए लेकिन बात जब देश के सेनिक की आती है, उसकी सहादत की आती है आप अपने परिवार अपने बच्चों को अपने किसी परिवार के सदस्य को देश की शरुदों पर भेज कर देखिए बीच में कुछ आज एक कुछ एक निता देश के सैनकों के उपर उनकी शहदत के उपर राजनिती कर रहे हैं उन घटिया लोगों को शर्म आनी चाहिए अगर उनका बेटा उस हमले में शहीद हुआ होता तो मैं कहना चाहूंगा क्या वो आज भी राजनिती करना चाहते यह बड़े शर्म की बात है बड़े दुख की बात है हिंदोस्तान इतना बड़ा दम झहेल रहा इतना बड़ा आतंकी हमला हमारी देश के सेना के उपर हुआ और हमारे देश के 40 बीर अपनी शहादत का जामिस वतन के लिए पिया लेकिन वो सत्ता के चंद कीडे जिने उस आतंकी हमले में भी अपनी रोटियां सेकने की पड़ी है उन्हें शर्म आने चाहिए मेरे प्यारे देशवाशियो सैनिक सिर्फ देश का होता है लेकिन आपस में इस प्रकार की अनापसना प्यान बाजियां करना आज देश गम के महौल में है और नाजाने कितनी बेदना है उस मां को अपने बच्चे के गम में हो रही है नाजाने क्या उस हमारी बेहन जिसका सुआग उजड़ा है उनके ओपर क्या बीत रही है और हमारे देश के ओबुद्धी जी भी कुछ एक राजनेता अपनी रोटियां सेकने के लिए इस परकार के घटियां ब्यानबाजियां कर रहे है यह बहुत ही दुखद और चिंतनी यह भी शय है मेरे प्यारे देश माशियो मैं भारत सरकार से उमीद करता हूँ कि जिस परकार उड़ी हमले के बाद भारतिय सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक की थी आज हिंदोस्तान फिर से यह चाहता है कि फिर से दूसरी सर्जिकल स्ट्राइक की जाए अगर हमारे देश के मेरी देश की सेना के 40 वीर सहीद हुए हैं तो आज हिंदोस्तान को जुरूरत है उन 40 के बदले 400 सरकार ने की उन 40 उन आतंकियों को खतम करने की लेकिन मेरे प्यारे देशवाशियों कब तक हम एक धौस सहते रहेंगे कब तक हम जम्मु कश्मीर में अपनों के अर्प्षियों को कांधा देते रहेंगे बहुत हो चुकी मकारी बस बहुत हो चुका अस्ताक्षे अब हमें मुझे तो यह लगता है कि अगर दिल्ली की सरकारें अगर आदेश दें तो जितने आतंकी जम्मु कश्मीर में यह सारे जितने भी अलगावादी नेता जम्मु कश्मीर में रहे हैं यह सारे उनी के कुकर्मों का फल है अगर कोई पत्थर बाज और आज इस आतंकी ने फिदाइनी अमला किया, ओ जम्मू कश्मीर के पुलबामा का वहीं पे, और जहां पे हमला हुआ, ओ आतंकी वहीं का, लेकिन जम्मू कश्मीर के लोग, वो सभी लोग देश के गदार हैं, जो उन पत्थर बाजों को सैह दिये जा रहे हैं, और वोही प अ कि भारत भारती है सेना एक अतंग्यों को दबने में भारती है सेना दुनिया किसी भी मुल्क से बदला लेने में सक्षम है लेकिन जब इस परकार की गटनाएं मेरे देश में होती है और मेरे देश के नेटा देशवास्य ओड़ी हमले के बाद मेरी कविता कश्मीत होगा पाकिस्तान नहीं होगा वाइरल हुई थी आप सभी का भरपूर प्यार से होग मिला था और हमें उम्मी थी कि कभी दोबारा हमारे देश के गदार इस परकार के हमारे देश के या जो आतंकी है वो कभी इस परका है वो आज नहीं वो आए दिन भी हो सकता है इतने शुरक्षा की इंतजाम होने के बाद भी अगर आतंकी सेना की गाड़ी के ओपर हमला करते हैं सेना के बहनों को अगर शिकार बनाते हैं यह हम सभी के लिए सोचनी और चिंतनी यह भी शह है मेरे देश के जवानों ने नज ने कितनी बार सहाधत का जाम पिया ओचाए प्ठान कोट हमला हो ओचाए उरी हमला हो ओचाए आज पुलबावा में जो हमला हुआ ओचाए वो हो हम लोग हमेशा शांती चाहते हैं मेरे देश के सैनिक हमेशा लोगों के साथ अमन चाहते हैं हमें कभी नहीं चाहते कि हमारी बज़ा से कोई बेगुना मारे जाएं लेकिन आज बगता गया इंदोस्तान को कड़ा जबाब देने का भारत के मानने प्रधान मंतरी मोदी जी को अपना रुख पाकिस्तान के खिलाप और अतम के खिलाप टड़ा करने का मेरे प्यारे देश भाषियो अगर इसी परकार हमार इस भाषियो चाहिए कॉई बी पार्टी की सरकार हो लेकिन मेरे देश पर जो स्प्रकार के आतम की हमले होते हैं मेरे देश के वीर सैनिकों को जो शे travelling पर हमाख की सुरक्षा के लिए खडए हैं जब मामला उनकी सु रक्षा शे जुड़ा हो या जब भारतिय सेना के जवा रात्तो बाद का सभाया करना होगा बेगुनहाओं को भी मारना होगा क्यूंकि कुछ एक लोग पत्थरबाज्यों के हमदर्द और हिमाइती बने हैं उन सभी को रास्ते से अटाना होगा क्यूंकि वही लोग आज जमु कष्मीर में हैं जो भारतिय सेना के जुआनों को और यहां के नागरिक है जो शक्स माँ भारती के खिलाप खड़ा होता है वो देश का गदार है और हर इंदोस्तानी का एक तब बेपनता है कि हम सभी उनके खिलाप खड़े हों और भारत सरकार को चाहिए आज जम्मु कश्मीर में राश्ट पती साचन लगा हुआ है और कि जम्मु कश्मीर में जहां भी को भी पत्थर बाज दिखे उसे बड़ा होने से पहले ही उसका सरकलम कर दिया जाए क्यूंकि आज पत्थर मारेगा कल गोली चलाएगा परशो अतंक वादियों के साथ मिल करके मेरे देश के सैनिकों के उपर हमला करेगा मेरे प्यारे देश भाषियो इतना बड़ा गम हमें मिला आज सारा हिंदोस्तान सारी दुनिया हम उन सैनिक परिवारों के साथ हम लोग खड़े हैं विश्व की सारी शक्तियां उन लोगों के साथ खड़ी हैं उन साइक परिवारों के साथ खड़ी हैं लेकिन आए दिन 36 ग हम लोग कहां कमजोर पड़ रहे हैं कि मुनातंकियों से लोवा नहीं ले सकते, मेरे प्यारे अज जुरूरत है हम सब को भुलंद आवाज के साथ एक जुट होने की और भारत सरकार को कड़ा निरने लेने की, मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर में भारतिय सेना को फ्री हैं को खतम कर देना चाहिए, जिनकी बजह से आए दिन हमें अपने देश के वीर सेनकों की शहादत पर हमें दुख जेलना पड़ रहा है, मेरे प्यारे देशमाशियों, बहुत से आप लोग जुड़े हैं, मेरे भाई यहां पे, आप सभी काज, हम सभी लोग, अपने देश के परिवारों के साथ खड़े हैं, मेरे भारत मां के जिस लाल निस मातर गुमी के लिए अपना सरबोच बलीदान दिया, जो हमारी बैन पितबा हुई, जो हमारे बच्चे अनात हुए, जिस मां की गोदी सुनी हुई, आज सारा इंदोस्तान उस मां के साथ खड़ा है, उस ब बच्चों को आप देश के किसी बर्दीधारी संगशन में भेज के देखो, तब पता चलेगा शदों की इफाज़त कैसे होती है, और अपनों के बिछुड़ने का गम और दर्द क्या होता है, लेकिन आप सिर्फ एसी कमरे के अंदर से रन्निती बनाना, ओ बात अची नहीं है, आप एंटी स्टेटमेंट्स दे, ओ चीज अची नहीं है, आज पुरा देश गम में डुबा है, और सारा देश ये चाता है, कि हम सभी लोग अपने उन 40 शहीदों का बदला लें, और हम लोग एक जुट हो करके उन शहीद परिवारों के साथ खड़े हों, हम अपनी उड़ी हमले के बाद पाकिस्तान को देश की के अंदर सरकार ने कड़ा संदेश दे करके सरजगल स्काई किया, उसके उपर भी लोग सवाल खड़े कर रहे हैं, और आज जब इतना बड़ा दुख, इतना बड़ा दर्द हमें मिला, और आज पुलबामा में अतंकी हमला हु चार दिन के लिए लोग मिडिया में उन सईदों के फोटो लगाएं, उन सईदों की पोस्ट सेर करेंगे, लेकिन पांच वे दिन उस परिवार को ही वो गम जेलना पड़ता है, जो दुनिया का सबसे बड़ा गम उस सईद परिवार को मिला है, उसके बच्चों को पुरी उ उम्र अनात जीना पढ़ेगा और उस हमारी बहन को जो अपने सुहा का इंतजार कर रही थी सारी उम्र से बिदवा ہोकर के जीना पढ़ेगा वे उसुने इस बतन के लिए कुरबान किया उस मां को सारी उम्र बिना बेटे के जीना पड़ेगा, कितना बड़ा गम है, कितनी बड़ी शहादत है हम आप के लिए, अगर उन्होंने अगर हमला अपने उपर नहीं सहा होता, तो ओ आतंकी किसी और को मारते, हम आप, हमारी शुरक्षा के लिए मेरे देश के सहनी खड़े हैं, और हम आप, हम आप के लिए मेरे देश के जवान हर रोज सरदों पर सहीद हो रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरे देश के कुछ एक राजनेताओं की, कुछ एक लोगों की सोच, आज भी नकारातमक है, मेरे देश के सैनिकों के खिलाप है, जो इतना बड़ा दर्दिस देश के लिए, अपना सरबोच बलिदान देकर के लिए, अपने प्राण मातर भूमी के लिए त्याग कर रहा है, उस सैनिक के प्रती, आप इतनी छोटी मान सिकता और चोटी सोच रखते हैं, आप से, आप से घटिया लेबल का कोई लोग हो इनी सकते, मेरे पहरे देश माशियों मैं उमीद करता हूँ मानने प्रधान मंत्री निरेंदर मोदी जी से, आपके निरने हमेशा देश हित में कड़े रहे हैं, मानने प्रधान मंत्री जी आपने कड़े निरने इस मातर भूमी के लिए इस देश के लिए दिये, बहुत कुछ आपने पांस साल में मेरे भारत को लिया भारतिय सेना को आपने सक्त किया आपने भारतिय सेना के आद उनकी करण के लिए कड़े फैसले लिए राफेल जैसा विमान भारतिय सेना में आना अपाचे हेलिकाफटर जैसा भारतिय सेना में चिनूक का भारतिय सेना में आना भारतिय नौ सेना के लिए कई कड़े फैसले लेना हम आपके फैसलों का स्वागत करते हैं और सर्जिकल स्ट्राइक जो उड़ी हमले के बाद होई थी आज भारते चाह रहा है कि एक सर्जिकल स्ट्राइक फिर से पार्ट टू पुलबामा हमले के बाद भी होनी चाहिए उन लगातियों का आका बना हुआ है उसके खिलापी अंतराष्ट्री आदालत से अंतराष्ट्री अस्तर पर आबाज उठा करके हम अपना पक्ष रखे यार भारत शांती प्रिया देश है हमने हमेशा अपनी मात्र भूमी के लिए हमने सभी लोगों के लिए हम सदय पढ़ाने के लिए हम एक अहिसा के पुजारी बन करके आगे चलें लेकिन जब इस प्रकार के हमारे देश में आतंकी होने के बाद भी हम लोग इतना बड़ा दम अगर बिना चुप रहे सह जाएं तो हमसे बड़ा सांती प्री अभी कोई नहीं हो सकता आज जुरूरत है देश को कड़े फैस ले लेने की देश हित में अच्छे निरने लेने की और मेरे देश के सेना के लिए उन जवानों का मनोवल पढ़ाने की और जब भी आवान होगा आज देश की सेना के साथ पुरा देश खड़ा है मेरे देश के बहुत से करांती कारी युबा आज भारतिय सेना के साथ खड़े और शरदों पर जाने के लिए तयार खड़े हैं जब कभी समात्र भूमी के लिए आप एक बार आवान तो करो बहुत से सरफिरे बहुत से करांती कारी युबा शरदों पर बिना बेतन के जाने के लिए तयार कड़े मेरे पेरा देश भाश्या मुझे दिर में अजाने कितने मैसेज आते हैं कितने मेरे देश के युबा मेरे सात चुड़ने के लिए मैंने अपना पेज में नंबर डाला है बहुत सो युवाओं के हजारों युवा हर रोज मैसेज करते हैं हम भी भारतिय सेना के साथ है और हम बिना बेतन के लिए बिना भोजन हम देश की शरदों पर मां भारती की रक्षा करना चाते हैं लेकिन अंजाम चाहे जो भी हो मेरे देश का हर युवा आज मातर भूमी के के लिए अपना प्राण अपना बलिदान देने के लिए तयार खड़ा है लेकिन जब वो देश का सैनिक अपने मात्रभूमी के लिए प्राण ने चौबर करता है मेरे देश के सभी सवासो क्रोड देश बासियों का एकरतर्वय बनता है कि हम आज पूरे जोश और पूरी करवान हुए और मैं उस बहन को नमन करता हूं जिसका सुहाग इस देश के लिए उजड़ा इस मात्रभूमी के लिए कुरवान हुआ और मैं उस अनात बच्चे के सरपर से जिसके बाप का साया उठा उसके लिए भी मैं इश्वर से मंगल कामना करता हूं कि उनको आप इस सदमे से उबरने की ताकत दे इस सदमे से उबरने की हिम्मत दे और उस परिवारों के साथ पूरा देश खड़ा हो हो सके अगर इश्वर हमें सोभाग्य दे हम उन परिवारों के लिए अपने और से पूरी तरह से समर्पित हैं और क्योंकि ना तो हम उस मां को बेटा लटा सकते हैं ना ऊस बेटे को हम बाप लोटा सकते हैं लेकिन हम सदे बाप के साथ हैं आपका अबलिदान पूरा हिंदोस्तान याद करेगा आपका अबलिदान सुरणी मक्षरों में लिखा जाएगा आपके बेटे आपके पती आपके भाई आपके बचे ने इस देश के जो कुरवानी दी उसे सारा देश याद रखेगा मेरे पैरे देश वाशियो मैं के वीरों को हैं जो रणबीर देश के वाँ डटे हैं आज मेरा पुरा देश उनके साथ खड़ा है हम सबी लोग उनके साथ खड़े हैं हमारी भाबनाय हमारी संबेदनाय उनके साथ खड़ी है उन परिवारों के साथ हम खड़े हैं लेकिन कई न कई हम लोग यह चाहते हैं कि मेरी देश की सरकार उन अतंकियों से बदला लें, मेरी देश की सरकार अगर फिर से सजगर स्ट्राइक करें और जो हमारे देश की सहिद हुए, उनके परिवारों के लिए कि धांजली होगी, लेकिन चलो फिर भी हम सभी लोग अपने देश की सरकार साथ बने रहें, मैं की बोलना बहुत आसान होता है, लेकिन माइनस 50 टिक्री टेंपरेचर पर सरवाइब करना, और वहां पर जहां आपको सामने दिख रहा है कि मौत सामने खड़ी है, फिर भी आप सीना ठो करके आप उस सरहद पर जाते हैं, और धन्य है ओमा, जिसे पता है कि मेरा बेटा नज जाने कब गोली का शिकार सरहद पर हो जाएगा, फिर भी ओमा इस मातर भूमी के लिए अपने बच्चे को भेजती है, धन्य है उस जननी की कोक, जिसने इतने सूर्मा जन्य जिन्हों ने इस देश के लिए अपना सरवोच बलिदान दिया, और धन्य है और सरहद के पीर, ज करता हूँ, जैंद बने मातरम भारत मता की जै,